Omelette वैसे तो तवे या पैन दोनों पर बन जाता है, लेकिन तवे या पैन के डिज़ाइन और साइज़ के हिसाब से आप उसमें omelette बना सकते हैं।
अगर आप बहुत सारी सब्जियां डालकर अंडे का omelette बना रहे हैं या फिर वेजिटेबल चीला बना रहे हैं तो नॉर्मल तवे पर आपको इसे पलटने में दिक्कत आएगी। तो ऐसे टाइम पर आप पैन यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि पैन की जो एजेस होती है वो काफ़ी ऊंची होती है। अगर आपको रेगुलर चीला, उत्तपम, डोसा या फिर omelette बनाना है अंडे का, तब आप तवा यूज़ कर सकते हैं। इसमें आपको इन्हें पलटने में आसानी होगी। तो ज़्यादा ऊंची और वेजिटेबल वाली चीज़ पैन में, बाकी तवे में। ये टिप आपके लिए है Mr. Cook की तरफ से from the house of United Metalik.